Good morning students. First poem tenth standard के लिए DUST OF SNOW. This poem is written by Robert Frost. Robert Frost एक अमेरिकन पोइट हैं और रियलिस्टिक मैटर पे ही ज़्यादा इन्होंने अपनी पोइम लिखी हैं। ये जो पोइम इनकी है वो टू स्टैंजा में है। आज हम इस पोइम की पोइटिक वे में और लिटरेरी टर्म में भी बात करेंगे और लाइन टू लाइन इसका मीन भी हम समझेंगे। स्टूडेंट्स, सबसे पहले अगर इस पोइम की हम बात करें तो इस पोइम में कुछ वर्ड हैं जो लिए गए हैं। उन वर्ड में देखिए, पहला वर्ड आता है क्रो और एक वर्ड है हेमलॉक ट्री। ये जो दो वर्ड लिए गए हैं क्रो एंड हेमलॉक ट्री, ये दोनों नेगेटिविटी को ही शो करते हैं। किसी भी शुभ काम के लिए हम कौवे को नहीं बुलाते और हेमलॉक ट्री, हेमलॉक एक ट्री एक विषैले जहरीले पौधे का नाम है। चलिए शुरू करते हैं। The way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. कवि यहाँ पे कहना चाहता है कि एक कौवे ने मेरे ऊपर और हेमलॉक ट्री के ऊपर से कुछ पार्टिकुलर पार्टिकल्स हैं स्नो के वो गिराए, बर्फ़ की धूल है वो मेरे ऊपर उन्होंने गिराई। अब वो हो सकता है पोइट उस हेमलॉक ट्री के नीचे बैठा हो, कौवा उड़ के आया हो और वो बैठने लगा हो तो उनकी पत्तियों से बर्फ़ के पार्टिकल्स हैं वो उसके ऊपर गिरे हों। या ये भी हो सकता है कि कौवा पहले से बैठा और अब उड़ के जा रहा हो। ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन मेंशन किया गया है क्रो और हेमलॉक ट्री कि मैं उस जहरीले पेड़ के नीचे बैठा था और एक कौवा आया जिसने और वहाँ से मेरे ऊपर कुछ बर्फ़ के पार्टिकल्स हैं वो गिराए। Has given my heart a change of mood, और इससे मेरा मूड है वो चेंज हुआ। And saved some part of a day I had ruined, और कुछ क्षण मेरे उस दिन के उसने बचा लिए। It means कि पोइट है वो उदास था, किसी गहरे दुख में था, वहाँ पे बैठा था, लेकिन जैसे ही कौवे ने और हेमलॉक ट्री के ऊपर से बर्फ़ के कुछ पार्टिकल्स उसके ऊपर गिराए तो उसका ध्यान है वो विचलित हुआ और पहले जो दुख के बारे में सोच रहा था अब उसका ध्यान उस दुख से थोड़ा दूर हुआ और वह लाइफ के बारे में सोचने लगा और उसने सोचा कि मेरा दिन अभी बाकी है, मुझे और कुछ करना है। रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने यहाँ पे इस पोइम में ये समझाने की कोशिश की है कि हमारे साथ जब भी कुछ बुरा हो रहा है तो हम उसी के बारे में ना सोचें, हम अपना ध्यान थोड़ा दूसरी तरफ भी लें।
हो सकता है कुछ बुरा कुछ अच्छे की शुरुआत भी कर सकता है। हेमलॉक ट्री जैसे जहरीला पौधा होता है, कौवे को भी हम शुभ नहीं मानते, लेकिन इनकी वजह से ही और पोइट का मूड है वो चेंज हुआ और अब वह अपने बचे हुए दिन में कुछ अच्छा करने की कोशिश करना चाह रहा है। तो ये तो हुआ इस पोइम का मीन। अब हम बात करते हैं इसकी राइम स्कीम की। देखो बच्चों, राइम स्कीम की अगर हम बात करें तो यहाँ पे एक वर्ड आता है क्रो और यहाँ पे दूसरा वर्ड आता है स्नो। क्रो और स्नो एक जैसे वर्ड हैं। वहीं पे अगर बात करें मी और ट्री, यदि मैं क्रो को वाली लाइन को ए और मी वाली लाइन को बी दूं तो यहाँ पे साउंड जो निकल रहा है crow snow me tree, A B A B. और वही चीज़ अगर मैं हार्ट में और पार्ट में डालूं, मूड में और र्यूड में आपको बताना चाहूँ तो heart part mood rude, A B A B C D C D. आ रही है बात समझ में? तो राइमिंग स्कीम क्या हुई? राइमिंग स्कीम हुई है हमारी A B A B C D and C D. Okay students, तो ये आपने समझा यहाँ पे राइमिंग स्कीम। दूसरा स्टूडेंट, इसके अंदर दोनों पैराग्राफ की अगर हम बात करें तो पहले वाले पैराग्राफ के अंदर हमको दुख का भाव समझ में आ रहा है और दूसरे वाले में उसका मूड है वो बदला है। इसका मतलब दूसरा जो पैराग्राफ है, स्टेंजा है, वो उसका विपरीत हो रहा है, तो इसको हम बोलते हैं इन्वर्जन। तीसरी चीज़ अगर हम बात करते हैं इसके अंदर, तो तीसरी चीज़ में हम बात करते हैं एलिट्रेशन की। एलिट्रेशन की अगर हम बात करें यहाँ पे तो देखिए स्टूडेंट्स कि एलिट्रेशन क्या होते हैं। एलिट्रेशन ऐसे वर्ड जो सेम लेटर से शुरू हों, जैसे हैज और हार्ट, ये दोनों एक ही लाइन में ज़्यादा दूर भी नहीं है, दोनों एच एच से शुरू हो रहे हैं, it means alliteration हो रहा है। दूसरा अगर बात करें हम सेव्ड और शम, दोनों एस एस से शुरू हो रहे हैं, सेम लेटर से शुरू हुए हैं, तो एलिट्रेशन का भी इसमें यूज हुआ है। ओके, अब हम चौथी जो बात करते हैं वो बात करते हैं एम्बेजमेंट की। एम्बेजमेंट क्या होता है स्टूडेंट्स? एम्बेजमेंट देखो, अगर ध्यान से देखोगे इसमें तो स्टार्ट से लेके और लास्ट तक यहाँ पे कोई भी comma, inverted comma, full stop का यूज़ नहीं हुआ है, सारा एक ही लाइन में है। ऐसा जब भी कोई काम हो जहाँ पे फुल स्टॉप, कोमा, हाइफन का यूज़ नहीं हो तो उसे हम बोलते हैं एम्बेजमेंट। आ रही है बात समझ में स्टूडेंट्स? तो आज हमने ये पोइम की है DUST OF SNOW, जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट की लिखी गई है। आपने नाइन्थ स्टैंडर्ड में भी इससे रिलेटेड एक पोइम पढ़ी थी, the road not taken, और इसकी next poem ice and fire भी रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा ही लिखी गई है। Is a very great and talented पोइट, और अमेरिका से थे ये। आई होप कि आपको यह समझ में आई हो। Have a good day.